दोस्तों, अगर आपके फ़ोन पर इंटरनेट जो है ये बहुत ही स्लो चल रहा है, आप फेसबुक को नहीं चला पा रही है, आप व्हाट्सअप को नहीं चला पा रही है, आप यूट्यूब को नहीं चला पा रही है, इंटरनेट के ज़रिए जो भी काम है आप कोई भी काम नहीं कर पा रही है, बहुत ही स्लो आपका इंटरनेट चल रहा है। तो दोस्तों आज मैं आपको ऐसी चार ट्रिक बताने वाला हूँ। ये चारों ट्रिक को अगर आप सही से यूज कर लेंगे तो आपका इंटरनेट रॉकेट की तरह चलने लग जाएगा। तो दोस्तों ये चारों ट्रिक को आपको कैसे यूज करना है और अपनी इंटरनेट स्पीड को कैसे बढ़ाना है, आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आपको ये सब जानना है तो मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को प्लीज एंड तक का देखते रहिएगा। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगे, अभी तक आपने इस वीडियो पे लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में इस घंटी को बजा लीजिए और आने वाली नई वीडियो की मजा लीजिए। तो दोस्तों सबसे पहला जो ट्रिक है, इसके लिए आपको करना क्या है, आपका जो भी सिम होगा, airtel होगा, vodafone होगा या तो jio का सिम होगा, उसी सिम पर आपको सबसे पहले चेक करना है कि आपका जो डेटा बैलेंस है ये है कि नहीं है। अगर आपका डेटा बैलेंस खत्म हो गया तो आपका जो इंटरनेट है ये बहुत ही स्लो चलेगा। तो इसको आप दो तरीके से चेक कर सकते हैं, जैसे कि jio का, airtel का, vodafone का, सबका एक एक कोड होता है, जिस कोड को अगर आप डायल करेंगे तो आप चेक कर पाएंगे कि आपका आज का जो डेटा बैलेंस है ये खत्म हो चुका है या अभी भी है। यहाँ पर अगर आपको ये कोड पता नहीं है कि किस कोड आपको डायल करके अपनी डेटा बैलेंस को चेक करना है, तो आपको सिंपली गूगल पर जाके सर्च करना है। आपका जो भी सिम है उसी सिम का नाम लिखकर आपको डेटा बैलेंस चेक कोड लिखकर सर्च कर देना है, तो आपको ये नंबर मिल जाएगा। और डेटा बैलेंस चेक करने का दूसरा प्रोसेस आपको करना क्या है, अपनी प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर आपको जाके सर्च करना है आपका जो भी सिम है। जैसे कि यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ jio. जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैंने jio लेकर सर्च किया और यहाँ पर jio का जो ऑफिशियल ऐप है यहाँ पर माई jio ऐप आ चुका है। तो सबसे पहले आपका जो भी सिम होगा उसी सिम का जो ऑफिशियल ऐप है उसी ऐप को अपने फ़ोन पर इंस्टॉल करना है और उसके बाद में आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा उसी मोबाइल नंबर डालकर आपको यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। और उसके बाद में जैसे आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपका आज का कितना डेटा यूज हुआ है और आपके पास अभी भी कितना डेटा बचा हुआ है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों इस ट्रिक को आपको एक बार चेक कर लेना है कि आपका डेटा बैलेंस अभी भी है या नहीं, क्योंकि तो बहुत लोगों को ये पता ही नहीं चलता है कि उसका जो डेटा बैलेंस है ये खत्म हो चुका है, उसकी वजह से उसका जो internet speed है ये कम हो जाता है। और दूसरा जो ट्रिक है दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपनी फोन की सेटिंग के अंदर जाना है और उसके बाद में आपको जाना है सिम सेटिंग पर। तो यहाँ पर मेरा वीवो का फोन है इसलिए यहाँ पर इसी तरह का सेटिंग आ रहा है। हो सकता है अगर आपका कोई दूसरा ब्रांड का फोन होगा तो ये सेटिंग थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है, ठीक है। तो आपको जाना है अपनी सिम सेटिंग पर और उसके बाद में आपको उस सिम को सिलेक्ट करना है जो सिम से आपका इंटरनेट चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा, apn सेटिंग, ठीक है। apn का फुल फॉर्म होता है एक्सेस पॉइंट नेम। तो आपको apn सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा रीसेट टू डिफॉल्ट, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसको रीसेट कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा दूसरा ट्रिक और इस ट्रिक को यूज करते हुए भी आपका इंटरनेट स्पीड नहीं बढ़ रहा है तो आपको तीसरा ट्रिक को यूज करना होगा। तो तीसरा ट्रिक को यूज करने के लिए आपको फिर से अपनी सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पर आपको सिम सेटिंग पर जाना है और यहाँ पर फिर से आपको सिम को सिलेक्ट करना है जिस सिम से आप इंटरनेट को यूज कर रही है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा डेटा रोमिंग, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन अगर आपकी फोन पर बंद है तो उसको ऑन कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर जैसे डेटा रोमिंग को ऑन करेंगे उसके बाद में आपकी फ़ोन पर एक बार फ्लाइट मोड लगाना है और उसके बाद में फ्लाइट मोड को फिर से बंद करना है। तो आपका जो इंटरनेट है ये एक बार बंद होगा, फिर से यहाँ पर आपका इंटरनेट चालू हो जाएगा और आपका जो इंटरनेट स्पीड है ये बढ़ जाएगा। और इस ट्रिक को भी यूज़ करते हुए भी आपका इंटरनेट स्पीड नहीं बढ़ रहा है तो आपको फाइनली चौथा ट्रिक को यूज़ करना होगा। तो चौथा जो ट्रिक है दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या है, आपका जो भी सिम होगा, जो भी सिम से आप इंटरनेट को यूज कर रही है उस सिम को आपको सिम वन पर लगाना है। आपको कभी भी सिम टू पर उस सिम को नहीं रखना है। और कोई भी मोबाइल फ़ोन पर सिम टू पर इंटरनेट यूज करने का जो स्पीड होता है और सिम वन पर इंटरनेट यूज करने का जो स्पीड होता है, इसमें बहुत डिफरेंस होता है, मैंने खुद चेक करके देखा है, ठीक है। तो आपको हर टाइम सिम वन पर रखना है जो भी सिम से आप इंटरनेट को यूज कर रही है। दोस्तों उम्मीद है कि अगर आप ये चारों ट्रिक को सही से यूज कर लेंगे तो आपका जो इंटरनेट का स्पीड है ये बढ़ जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो पे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में इस घंटी को बजा लीजिए और अपनी दिल की प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातों से कमेंट बॉक्स को सजा दीजिए। तो दोस्तों फिर मिलूंगी नई वीडियो के साथ, होगी कुछ नई नई बात। चलता हूँ, thank you so much and good bye.